Hello and welcome to the online platform of RAO'S Academy for Competitive Exams, and I Pragyaa Pandey welcome you all to our very special series on Daily News Review. बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल्स के बारे में। सबसे पहले चर्चा करेंगे हम एक बहुत ही important language which is the Madiga. एक पेरिशिंग लैंग्वेज है जिसके केवल और केवल अब बोलने वाले दो व्यक्ति यहाँ पर बचे हुए हैं। हम बात कर रहे हैं कुकानम केरला की, जहाँ पे चाकलिया कम्युनिटी यहाँ पर अपनी एक यूनिक लैंग्वेज मादिका उसके एक्सटेंशन पे खड़ी हुई है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई भी स्क्रिप्ट नहीं है जिसे प्रिजर्व किया जा सके, ठीक है। साथ ही मादिका खुद यहाँ पर सर्वाइव करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और ऐसे में केवल और केवल अब इस एंशिएंट लैंग्वेज के दो लोग ही हमें देखने के लिए मिलते हैं। देखिए, अब सवाल आ जाता है कि हमें पढ़ना क्या है। हम प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से मादिका लैंग्वेज के बारे में पढ़ेंगे, हम चकालिया कम्युनिटी के बारे में पढ़ेंगे, साथ ही हम ये भी समझेंगे कि आखिर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वो कौन से पार्ट्स हैं जहां पर इस पर्टिकुलर लैंग्वेज को प्रिजर्व किया जाता है। देखिए, सबसे पहले हम चाकलिया कम्युनिटीज़ के बारे में समझते हैं। चाकलिया कम्युनिटी की बात करें तो देखिए ये एक ब्लेंड है, एक नोमैडिक ओरिजिन है। बेसिकली अगर हम बात करें तो ये घुमंतु हुआ करते थे, साथ ही और ये वर्शिपर हो, हुआ करते थे त्रिविंट कमना और मरियम्मा के, ठीक है। ये सेंचुरीज बहुत, अगर हम बात करें कुछ शताब्दी पहले तो ये माइग्रेट करे जितने भी हिली रीजन्स थे कर्नाटका के, वहाँ से इन्होंने माइग्रेशन किया मालाबार केरला में। शुरुआती दौर की बात करें तो देखिए जब ये माइग्रेट हुए थे उस टाइम तक यहाँ पर ये शेड्यूल ट्राइब की कैटेगरी में आते थे, लेकिन बाद में इनको शेड्यूल कास्ट कैटेगरी में रख दिया गया केरला में, और इसी के साथ इनके साथ एसोसिएट हो गया एक सोशल स्टिग्मा, जहाँ पर इनको कम्युनिटी से बाहर रखा जाने लगा, निगलेक्ट किया जाने लगा, और इसी की वजह से जो मादिकाज है वो यहाँ पर डिक्लाइन होने लगे। और बेसिक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, देखिए किसी भी भाषा, किसी भी रीजनल लैंग्वेज के डिक्लाइन होने का उसका सबसे बड़ा कारण है या तो उसके बोलने वालों का लैक ऑफ इंटरेस्ट हो जाना, स्क्रिप्ट नहीं होना, एजुकेशनल प्रमोशन कम होना, सोशल स्टिग्मा हो जाना, या फिर अगर हम मादिकास के कॉन्टेक्स्ट में चा, चाकलिया कम्युनिटी के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो मलयालम लैंग्वेज का यहाँ पर डोमिनेट कर जाना। चलिए अब दूसरी चीज़ समझ लेते हैं कि आखिर मादिका लैंग्वेज किस क्या है और इसका संबंध किस तरीके से हमें देखने मिलेगा। तो देखिए मादिका यहाँ पर एक तरीके का लिंग्विस्टिक ब्लेंड है। ये यहाँ पर बिल्कुल साउंड करता है कन्नड़ा के जैसे, बट उसका जो इन्फ्लुएंस है ये कहीं ना कहीं तेलुगु, तुलु, कन्नड़ और मलयालम से जुड़ा हुआ है। अब जैसे जैसे मेन स्ट्रीम के जो बच्चे हैं, जो आजकल की जनरेशन के जो बच्चे हैं, वो यहाँ पर मेन स्ट्रीम लैंग्वेज जैसे मलयालम की तरफ ज़्यादा इंटरेस्ट होगा, और इसी की वजह से अगर हम बात करें तो मादिका जो लैंग्वेज है वो आज की डेट में यहाँ पर ख़त्म होती जा रही है। चूँकि हम चाकलिया कम्युनिटी के बारे में बात कर रहे थे तो एक और चीज़ आपको याद रखना होगा, एस एस टी से एस सी कैटेगरी में आने पर इन्होंने अनटचेबिलिटी फेस करी, इनको यहाँ पर एक्सक्लूड कर दिया गया, और इसी की वजह से जो मैक्सिमम मेंबर है इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के वो अपनी भाषा से भी दूर हो गए हैं।
चलिए बात करते हैं आर्टिकल्स के बारे में, कौन से आर्टिकल हैं जो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन प्रोवाइड करते हैं। तो सबसे पहले आर्टिकल 29 के बारे में हम यहाँ चर्चा करेंगे, जो कि प्रोटेक्ट करता है माइनॉरिटीज़ के इंटरेस्ट को, साथ ही इंश्योर करता है कि जितने भी सिटीजन्स हैं उनके यहाँ पर जितनी भी डिस्ट्रिक्ट लैंग्वेजेस हैं, उनकी स्क्रिप्ट है और जो भी कल्चर है उसको यहाँ पर प्रोटेक्शन दिया जा सके। साथ ही हम बात करते हैं एट्थ शेड्यूल की। यहाँ पर ये लिस्ट करता है उन सारे ऑफिशियल लैंग्वेज को जो कि रिपब्लिक ऑफ इंडिया का पार्ट है। वहीं अगर हम इसके अंदर बात करें part 17, okay, part 17 of the Indian constitution ये डील करता है ऑफिशियल लैंग्वेज, जिसका मेंशन किया गया है आर्टिकल 343 और आर्टिकल 343 से लेकर आर्टिकल 351 तक। ये जो एट्थ शेड्यूल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, इसी के आधार पर अगर हम बात करें तो इसने रिकॉग्नाइज किया है कि भारत में 22 ऑफिशियल लैंग्वेज आपको देखने के लिए मिली हैं। 6 language in India currently have classical status, ठीक है, and listed in the eighth schedule of the constitution. और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ये कौन सी छह भाषाएं हैं जिनको क्लासिकल स्टेटस का दर्जा यहाँ पर दिया हुआ है। वहीं आर्टिकल 343 के बारे में अगर हम बात करें तो ये यहाँ पर क्लियर, क्लियर आउट करता है कि ऑफिशियल लैंग्वेज जो है यूनियन ऑफ गवर्नमेंट की ये हिंदी है देवनागरी स्क्रिप्ट में, और न्यूमरल्स जो हैं उनको भी यहाँ पर इंटरनेशनल फॉर्मेट में फॉलो किया जाना चाहिए। साथ ही आर्टिकल 345 के बारे में अगर हम बात करें तो जो लेजिस्लेचर है स्टेट की वो किसी भी लॉ के थ्रू यहाँ पर अडॉप्ट कर सकते हैं एक या एक से अधिक languages for their particular state जिसका यहाँ पर इस्तेमाल किया जाएगा। ओके, आर्टिकल 346 जो कि यहाँ पर डिसाइड करता है कि इंडिया की लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है और अलाउ करता है कि मल्टीपल लैंग्वेजेस का ऑफिशियल कम्युनिकेशन में यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। इसी तरीके से आपको बाकी, बाकी सारे आर्टिकल जैसे आर्टिकल 346, 347, 348 से लेके 351 तक सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। 351 मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, 351 यहाँ पर पावर देता है यूनियन गवर्नमेंट को कि वो कोई भी डायरेक्टिव यहाँ पर इशू कर सकती है for the development of Hindi language, and this is quite important for you. चलिए आगे बात करते हैं अगले आर्टिकल के संबंध में बात की जा रही है a revival of the I M E C idea amid choppy geopolitics, और हम बात करने वाले हैं यमन कॉन्फ्लिक्ट की। देखिए यमन कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर एक सिग्निफिकेंटली शेप लेते जा रहा है, जिसकी वजह से जो शिपिंग इंडस्ट्री है ये यहाँ पर उसका जो कॉन्फिडेंस है स्वेज कैनाल को लेकर वो कहीं ना कहीं यहाँ पर डगमगाया हुआ है कि यहाँ पर जो प्राइमरी रूट है ईस्ट वेस्ट ट्रेड के लिए।
अनसर्टेनिटीज़ की बात करें, ships are increasingly considering long voyages around Africa और ये conflict has also highlighted the relevance of the Indian Middle East Europe Economic Corridor, जिसे IMEC के नाम से जाना जाता है, जो एक ऑल्टरनेटिव ट्रेड रूट भी है, स्पेशली जो आज की डेट में अगर हम बात कर रहे हैं जो चैलेंजेस हैं जियोपॉलिटिक्स के related with the Gaza war, ऐसे में IMEC एक बहुत ही वायबल ऑल्टरनेट साबित होता है। पूरे आर्टिकल को समझने के पहले हमें IMEC के बारे में पता होना चाहिए, तो चलिए समझते हैं IMEC आखिर है क्या। देखिए, IMEC की जब हम बात करते हैं तो it stands for India Middle East Europe corridor. तो हम इंडिया से शुरू करते हुए यहाँ तक जा रहे हैं मिडिल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर की तरफ। एक स्ट्रैटेजिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, हम इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं। एक कॉरिडोर है जहाँ पर नेटवर्क किया गया है ऑफ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर्स, जिसके अंदर रेलवे लाइन, सी लेन्स यहाँ पर बनाई जाएगी ताकि जितना भी इकोनॉमिक इंटीग्रेशन है एशिया, अरेबियन गल्फ और यूरोप के बीच में, इसको यहाँ पर इंटीग्रेट किया जा सके और प्रमोट किया जा सके। अगर हम इसकी बात करें तो देखिए इंपॉर्टेंस क्यों है, ये इंडिया से लेके यूरोप तक यहाँ पर यहाँ आपको देखने मिलेगा, जिसके अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट कंट्रीज जैसे UAE, Saudi Arabia, Jordan, Israel और ग्रीस जैसी लोकेशन भी यहाँ पर कनेक्ट होती हैं। सो IMEC के मुख्य उद्देश्य की अगर हम बात करें तो जो इकोनॉमिक टाइज हैं इन कंट्रीज़ के बीच में उसको इन्हांस करना, ताकि एक सीमलेस कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना between India, Middle East and Europe, ये इसका सबसे बड़ा उद्देश्य है। अगर हम इस कॉरिडोर के स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो देखिए ये इंडिया टू अरेबियन गल्फ यहाँ पर कनेक्ट करता है, जो कि एक सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्रिएट करता है। बेसिकली इसको हम दो कॉरिडोर्स में डिवाइड कर देते हैं। एक हो जाता है इसका नदर्न कॉरिडोर, जिसके अंदर इंडिया से लेके अरेबियन गल्फ तक का सेक्शन हमें देखने मिल जाता है। वहीं इसका दूसरा सेक्शन आ जाता है नदर्न कॉरिडोर, जो कि गल्फ ऑफ गल्फ से लेके अरेबियन गल्फ से लेके यूरोप तक हमें देखने मिलता है, जो कि इसका सेकेंड फेज कंप्लीट करता है। ट्रांसपोर्ट स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो रेलवे नेटवर्क्स यहाँ पर बनाए जा रहे हैं, लैंड ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पर क्रिएट किया जा रहा है ताकि एक कॉम्प्रिहेंसिव, एक वेल डेवलप्ड रोल रेलवेज और सी कनेक्टिविटी यहाँ पर क्रिएट की जा सके। साथ ही इस कॉरिडोर की एक और ख़ास बात समझ लीजिए, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी केबल्स को भी बनाया जा रहा है, त-, को डेवलप किया जा रहा है, बिछाया जा रहा है ताकि एनर्जी कनेक्टिविटी आपको देखने मिल सके। साथ ही इंटीग्रेशन किया जा रहा है हाइड्रोजन पाइपलाइंस का, ताकि एक एफिशिएंट एनर्जी ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पर कंडक्ट किया जा सके। Along with that high speed data cables को यहाँ पर बिछाया जा रहा है ताकि एडवांस कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जा सके और किसी भी तरीके का कोई भी जो इशू है, जो भी किसी भी तरह की कनेक्टिविटी प्रॉब्लम होगी वो यहाँ पर देखने के लिए नहीं आए। अब ये सवाल आ जाता है कि आखिर ऐसी क्या प्रॉब्लम है कि I M E C challenge face कर रहा है और इसका डेवलपमेंट अभी भी इशू में है। देखिए, जो कॉन्फ्लिक्ट है वो सबसे बड़ा है यमन और Gaza. They have impacted regional stability, जो कि I M E C की सक्सेस के लिए अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। यमन कॉन्फ्लिक्ट की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो स्वेज कैनाल है वो कहीं ना कहीं इसकी वजह से इम्पैक्ट हो जाता है। दूसरा, टर्की का एक्सक्लूजन और एक alternative proposal, so excluded from I I M E C, Turkey ने अब यहाँ पर डिससेटिस्फैक्शन शो कर दिया है और प्रपोज कर दिया एक अल्टरनेटिव ट्रेड रूट, और ये रूट कहीं ना कहीं पोजीशन कर देता है itself as an alternative to Saudi Arabia, जो कि यहाँ से पास होगा Iraq to reach the Mediterranean. वहीं यहाँ पर आपको यूएस सपोर्ट एक अनसर्टेन है, जो पोटेंशियल पॉलिटिकल रिटर्न है डोनाल्ड ट्रंप का जो हमें देखने के लिए मिल रहा है कि यहाँ पर कुछ इशू हो सकते हैं, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल क्रिएट करता है। एक सवाल आ जाता है कि क्या I M E C India के लिए बेनिफिट है? बिल्कुल, क्योंकि इसकी वजह से कंटेनर शिपिंग जो इंडिया का है ये बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगा, क्योंकि जो डिलीवरी शेड्यूल है, जो टाइमिंग है वो चालीस प्रतिशत तक इसके बनने की वजह से इंडिया के लिए कम हो जाएगा। That means India का जो ट्रेड है वो यहाँ पे फास्ट हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट। अब जब ट्रेड फास्ट हो जाएगा, रूट कम हो जाएगा, तो इंडिया को देखो जो भी लॉजिस्टिक कॉस्ट है वो कम हो जाएंगे, जो कि इंडिया की नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी टू के साथ भी अलाइन करेंगे। साथ ही जो ग्लोबल लेवल पर अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा कॉस्ट कम हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, करंटली सेवेंटी परसेंट जो इंडिया का कंटेनर्स है वो रोड के थ्रू मूव होता है। ऐसे में I M E C की बनने की वजह से शिप मूवमेंट हमारे पास आ जाएगा, रेल मूवमेंट आ जाएगा। ऐसे में जो पूरा का पूरा भार है रोड ट्रांसपोर्ट पे वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। Okay, along with that integration होगा देखिए विद इंडियन पोर्ट्स। ये जो कॉरिडोर है ये यहाँ पर इंटीग्रेट कर देगा इंडिया के मेजर पोर्ट्स जैसे मुंद्रा port, Jawaharlal Nehru port trust, और जो ग्लोबल कनेक्टिविटी है, ट्रेड कैपेसिटी है, वो भी यहाँ पर इन्हेंस हो जाएगी, जो कि इंडिया के लिए सारे लिहाज से अगर हम बात करें तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अब देखिए, चूंकि मैंने आपको बता दिया कि रेल रूट होगा, सी रूट होगा, तो ऐसे में आप याद रखिए इंडिया का मुंद्रा पोर्ट जो कि Gujarat, Kandla Gujarat, Jawaharlal Nehru port trust Navi Mumbai, ये इसको कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेंगे। वहीं मिडिल ईस्ट में Fujairah, Jebel Ali, Abu Dhabi, UAE, Dammam और रस अल खैर पोर्ट सऊदी अरेबिया में आपको इसकी कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलेंगे। इसराइल में बात करें तो हाइफा पोर्ट, और यूरोप में बात करें हम तो पियारोस पोर्ट ग्रीस में और मेजीना साउथ इटली और मर्जेली फ्रांस में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप समझिए अपने आप में एक बहुत इन्हांसमेंट प्रोवाइड करता है जियोपॉलिटिकल रीजन में when it comes to China का बेल्ट रोड इनिशिएटिव। ऐसे में इंडिया और बाकी कंट्रीज़ के लिए इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाती है।
अब अगर हम इम्पोर्टेंस के कॉन्टेक्स्ट में ही बात करना चाह रहे हैं तो देखिए इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या होगी, ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाएंगी, इंडस्ट्रियल ग्रोथ यहाँ पर बढ़ेगा, जॉब क्रिएशन हो जाएगा, एनर्जी और रिसोर्सेज एक्सेस हो जाएंगे, जो टाइम है वो यहाँ पर कम हो जाएगा, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स यहाँ पर फैसिलिटेट होने लगेंगे। सो ये सारी चीज़ें अगर हमें देखें तो कहीं ना कहीं आईएमईसी बहुत इंपॉर्टेंट कदम रखता है। चलिए moving on to the next article of the day. देखिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया यहाँ पर दे हैज़ डिसाइडेड कि एग्जामाइन किया जाएगा जो एक्सटेंशन है, जुरिस्डिक्शन जो है हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का, जो कि इंडो पाकिस्तान बॉर्डर के आसपास 15 किलोमीटर तक दायरे में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का यहाँ पर जुरिस्डिक्शन माना जाता है, उसे 15 से 50 किलोमीटर किया जाएगा, जिसकी वजह से एक डिस्प्यूट अराइज हो गया है in the state of Punjab and central government. एक तीन जजेस की बेंच जिसको यहाँ पर लीड कर रहे थे हमारे chief justice of India D Y Chandrachud, ये असेस करेंगे कि whether all border state should be treated uniformly in demarcating the BSF area of control और नॉट. ऐसे में कोर्ट ने यहाँ पर शेड्यूल करी है एक हियरिंग कि भाई हम यहाँ पर पंजाब की तरफ से यहाँ पर क्या चैलेंजेस हैं, क्या इशू है, उसको भी एड्रेस करेंगे और साथ ही बीएसएफ का पॉइंट भी यहाँ पर समझेंगे। अब देखिए हुआ क्या था, बैकग्राउंड समझते हैं। पंजाब ने चैलेंज किया एक constitutional validity of notification issued in October 2021 by the central, जहां पर इन्होंने बोला कि सेक्शन 139 जो है बीएसएफ एक्ट 1968 का, उसको इन्वोक किया गया है। ये जो नोटिफिकेशन है ये एक्सटेंड करता है बीएसएफ के जुरिस्डिक्शन को 50 किलोमीटर तक के दायरे में, ताकि इन्हेंस किया जा सके ट्रांस बॉर्डर जो क्राइम्स होते हैं या ट्रांस बॉर्डर जो कंट्रोल है उसको इन्हेंस यहाँ पर किया जा सके विद the state police. वहीं सेक्शन 139 की अगर हम बात करें बीएसएफ की, तो ये ग्रांट करता है सेंटर को ऐसी सारी अथॉरिटी देने के लिए, ऐसी सारी पावर देने के लिए कि ये बीएसएफ से रिलेटेड, मेंबर से रिलेटेड जितनी भी पावर्स हैं उनको यहाँ पर सेंटर के हाथ में दे देता है। पंजाब ने यहाँ पर कंटेंट किया है कि सेंटर का ये जो नोटिफिकेशन है constitute an arbitrary exercise of power under section 139 which is quite wrong. चलिए, तो क्या हमें इस मुद्दे को और डिटेल में समझना होगा? बिल्कुल नहीं। आप समझिए न्यूज़ को पढ़ना किस तरीके से, आपको सिर्फ एक आइडिया हो गया। Now you have to understand about the border security force जो हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। बीएसएफ की बात करें तो एक पैरामिलिट्री फोर्स है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत काम करती है। इनके एस्टैब्लिशमेंट की बात करें तो फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1965 को इंडो पाकिस्तान वॉर के बाद यहाँ पर बीएसएफ को बनाया गया था ताकि इंडिया की जो लैंड बॉर्डर है उसको यहाँ पर सिक्योर किया जा सके और जितने भी ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स होते हैं इन सभी पर भी नियंत्रण रखा जा सके। और इसी के साथ इनका मोटो बना जीवन पर्यंत कर्तव्य। प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो ये इंश्योर करना है बीएसएफ का काम कि इंडिया की जो बॉर्डर है इसको सिक्योर किया जा सके और जितनी भी हमारी लैंड बॉर्डर है with the Pakistan and Bangladesh उसको भी यहाँ पर सिक्योर किया जा सके ताकि जितने भी ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स होते हैं इनको ख़त्म किया जा सके। ऐसे में अगर हम बात करें तो बीएसएफ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इलीगल इन्फिल्ट्रेशन को रोकने के लिए, स्मगलिंग को रोकने के लिए और जितनी भी क्रॉस बॉर्डर एक्टिविटीज़ होती हैं उस पर नियंत्रण करने के लिए। बीएसएफ के बारे में अगर हम बात करें तो जो हेड होते हैं बीएसएफ के उनको डायरेक्टर जनरल डीजी की पोस्ट यहाँ पर दी जाती है। ये एक ऑफिसर होते हैं जो कि इंडियन पुलिस सर्विसेज के थ्रू सिलेक्ट होकर यहाँ पर पहुँचते हैं। इसके बनने से अगर हम बात करें तो बीएसएफ यहाँ पर एक्सपांड हुआ है, 25 बटालियंस इसकी हुआ करती थी 1965 में। आज की डेट में हम बात करें तो एक सौ बानवे बटालियन इसकी हमें देखने के लिए मिलती है। स्ट्रेंथ की बात करें तो लगभग 2,70,000 पर्सनल आपको इसमें देखने मिल जाएंगे। एयर विंग, नेवी, आर्टिलरी से रिलेटेड जितने भी स्पेशलाइज्ड यूनिट होते हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। So as the world's largest border security force force की अगर हम बात करें तो बीएसएफ को कंसीडर किया जाता है first line of the defence for Indian territories. चलिए moving on to the next article of the day, बात करने वाले हैं हम tax contribution by states need to be revisited. देखिए फाइनेंस कमीशन यहाँ पर एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है जब भी इम्पोर्टेंट हो जाता है distribution of the union tax revenue among the state. और ऐसे में हम बात करने वाले हैं नए फाइनेंस कमीशन आ गया है और उसको लेकर ही यहाँ सारी चर्चा हो रही है। ये जो डिस्ट्रीब्यूशन फॉर्मूला है जो कि डिटरमाइन करता है स्टेट शेयर के बारे में, हिस्टोरिकली अगर हम बात करें तो बहुत सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए, टैक्स कंट्रीब्यूशन को ध्यान में रखते हुए डिटरमाइन किया जाता था until the 10th Finance Commission. However, then tax contribution has been excluded from the formula, लेकिन बाद में यहाँ पर डिसाइड किया गया कि रीइंस्टेट करना ज़रूरी है टैक्स कंट्रीब्यूशन को, क्योंकि यहाँ पर एक एफिशिएंसी हमें देखने के लिए मिल जाती है। अब देखिए आगे बढ़ने के पहले सारी चीज़ें आपको समझनी होंगी, लेकिन पहले हम थोड़ा सा फाइनेंस कमीशन पे चले जाते हैं। अगर मैं फर्स्ट फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करूं तो 1952 से लेके 57 तक हमें इनका टाइम पीरियड देखने मिला। पहले फाइनेंस कमीशन के जो हमारे चेयरपर्सन थे इनका नाम था के सी नियोगी। आगे अगर हम बात करें सेकंड फाइनेंस कमीशन हमारे पास आया, इंपॉर्टेंट है, आप समझेंगे बाद में जब आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। 1957 से लेकर 62 तक चेयरमैन थे के संथानम। और अगर हम फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं करंट, जिसका टाइम पीरियड है 2021 से लेके 26 तक, तो ये आपको देखने मिलेगा चेयरमैन एन के सिंह। आर्टिकल 280 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 12 डील करता है फाइनेंस कमीशन के स्टैब्लिशमेंट को लेकर। कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की बात करें तो फाइनेंस कमीशन एक क्वासी जुडिशियल बॉडी हमें देखने के लिए मिलती है, जिसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। मेंबर्स की बात करें तो इसके अंतर्गत आपको चेयरमैन प्लस चार मेंबर्स देखने मिलते हैं, जिसमें इंक्लूड होते हैं हाई कोर्ट जजेस, और यहाँ पर अपॉइंटमेंट की जाती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। अथॉरिटी की बात करें कि कौन क्वालिफिकेशन डिसाइड करता है, तो देखिए पार्लियामेंट यहाँ क्वालिफिकेशन डिसाइड करती है। टेन्योर की बात करें तो देखिए जब तक प्रेसिडेंट के द्वारा प्रसाद पर्यंत तक यहाँ पर टेन्योर देखने के लिए मिलता है। क्या रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल हैं? बिल्कुल एलिजिबल होते हैं, और साथ ही इनके पास सिविल कोर्ट, सिविल कोर्ट की सारी पावर होती हैं under the, as per the code of civil procedure 1908। काम क्या है, क्या रिकमेंडेशन देते हैं? देखिए प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन देते हैं, एडवाइजरी होते हैं इनके जितने भी, अ, रिकमेंडेशंस होते हैं, बाइंडिंग नहीं होते हैं गवर्नमेंट के ऊपर। पहला कि डिस्ट्रीब्यूशन क्या होना चाहिए नेट, नेट, अ, टैक्स प्रोसीड्स का सेंटर और स्टेट के बीच में। प्रिंसिपल्स क्या होने चाहिए ग्रांट इन एड को लेके जो भी आपको देखने मिल रहे हैं, किस तरीके से इवा-, इवेल्युएट किया जाएगा अगर consolidated fund, uh, the rise in the consolidated fund of state to affix the resource of panchayat and municipalities, और जितने भी फाइनेंस रिलेटेड मैटर्स हैं उनको किस तरीके से डील किया जाएगा, ये सारी बातें यहाँ पर की जाती हैं। सो फाइनेंस कमीशन जैसा मैंने आपको बताया कि एक इंपॉर्टेंट मेजर रोल प्ले करता है जब बात आती है यूनियन टैक्स रेवेन्यू की अमंग द स्टेट्स। हिस्टोरिकली अगर हम बात करें जो टैक्स कंट्रीब्यूशन है इसका यहाँ पर कम वेटेज रहता था in the distribution formula, but इसको कंप्लीटली ड्रॉप कर दिया गया था 10वें फाइनेंस कमीशन के आने के बाद। यहीं पर अगर हम इस आर्टिकल की बात कर रहे हैं तो इसका कंटेंट ही ये है कि जो टैक्स कंट्रीब्यूशन है, स्पेशली जीएसटी रिजाइम की अगर हम बात करें तो ये एक बहुत ही रिलायबल मेजर हो जाता है, किसी भी स्टेट की एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर हो जाता है कि टैक्स एफर्ट क्या है, फिस्कल डिसिप्लिन क्या है, ये चीज़ें जानने के लिए। चलिए अब यहाँ पर अगर हम चैलेंजेस को समझने की कोशिश करें कि चैलेंजेस क्या हैं, तो देखिए एक जो रेजिस्टेंस है स्टेट्स के थ्रू यहाँ पर वो लगातार देखने के लिए मिलता है, जिसकी वजह से जो पोटेंशियल शिफ्ट है शेयर बेस्ड जो टैक्स कंट्रीब्यूशन है उसको चेक करने में, चेक एंड बैलेंस में यहाँ पर प्रॉब्लम आती है। ऐसे में जो स्टेबिलिटी इंडिकेटर है जैसा tax, tax effort and fiscal discipline एक क्वेश्चन क्रिएट कर देता है और चैलेंज क्रिएट कर देता है जब यहाँ पर इसके साथ हायर वेट असाइन हो जाता है। So the need to ensure that the inclusion of the tax contributor does not lead to unfair outcomes और discourage state from adopting progressive tax policies, ऐसे में इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इन सारी चीज़ों को ध्यान दिया जाए। ओके, चलिए बात करते हैं एक और नए आर्टिकल को लेकर, इक्वल एक्सेस, जितने भी बेनिफिट्स हैं उनके बारे में यहाँ चर्चा करेंगे। यूनियन गवर्नमेंट ने देखिए एक हाई लेवल कमेटी को यहाँ पर बनाया है जिसको कैबिनेट सेक्रेटरीज यहाँ पर लीड करने वाले हैं, ताकि जो इक्विटेबल मेथड है, जितने भी बेनिफिट्स हैं, जितनी भी स्कीम्स हैं, उन सभी को, जितने भी 1200 शेड्यूल कास्ट कैटेगरीज हमारे पास हैं, इनफैक्ट मोर देन 1200, उन सभी में जो बेनिफिट्स हैं, स्कीम्स हैं, इनको किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, उसको लेकर एक कमेटी यहाँ पर बनाई गई है। मेजरली ये जो, अ, डिमांड है सब categorisation, uh, of, uh, schedule caste particularly, ये यहाँ पर रेस की गई थी मडिगा कम्युनिटी के द्वारा, जो कि तेलंगाना से संबंधित है। मडिगा कम्युनिटी की अगर हम बात करें तो ये कॉन्स्टिट्यूट, ये एक बहुत ही अच्छा सिग्निफिकेंट प्रपोर्शन कॉन्स्टिट्यूट करता है तेलंगाना में। और इनका एक बहुत ही, अ, लंबे समय से बोलना था कि देखिए इनको गवर्नमेंट के जितने भी बेनिफिट्स हैं उससे यहाँ पर दूर रखा जाता है, ड्यू टू जो माला कम्युनिटी है उनका डोमिनेंस यहाँ पर ज़्यादा है सेम कैटेगरी के अंदर, और जितनी भी बेनिफिट्स हैं वो इनको बहुत अच्छे से नहीं मिल पाते हैं। सो इस कमेटी को यहाँ पर फॉर्म किया गया है जिस पे जिसको चेयर किया जाएगा by the prime minister. 23 दिसंबर पे यहाँ पर मीटिंग हुई और, अ, डिसाइड किया गया कि सब कैटेगराइजेशन को लेकर और डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर स्कीम्स के यहाँ पर कमेटी बनाई जाएगी। ओके, अब क्या हमें पढ़ना है, देखिए हम दोनों कम्युनिटीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि मडिगा कम्युनिटी क्या है, माला कम्युनिटी क्या है, यही हमको जानना होगा। और साथ ही हम समझेंगे national commission for schedule caste के बारे में। बहुत ज़्यादा आपको आर्टिकल में जाने की आवश्यकता नहीं है। देखिए मडिगा की बात करें तो एक तेलुगु कास्ट है जो कि majorly state of Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka के सेक्शन में और कुछ पार्ट तमिलनाडु के सेक्शन में आपको देखने के लिए मिलेगी। हिस्टोरिकली अगर हम बात करें तो वह जो, अ, टेनरी वर्क होता है, लेदर वर्क होता है, स्मॉल हैंडक्राफ्ट होता है, उससे इनका संबंध आपको ज़्यादा देखने के लिए मिल जाएगा। मडिगा कम्युनिटी की बात करें तो ये कॉन्स्टिट्यूट करता है लगभग 50% तेलंगाना के शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन को लेकर, और यहाँ पर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। वहीं माला कम्युनिटी के बारे में बात करें, दलित कम्युनिटी है जो कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के क्षेत्र में देखने के लिए मिलती है, और यहीं पर मडिगा कम्युनिटी के द्वारा यहाँ पर एक सवाल उठाया जा रहा है कि देखिए हमको जो बेनिफिट्स हैं वो यहाँ पर भरपूर तरीके से नहीं मिल पाते, क्योंकि मैक्सिमम जो बेनिफिट है उसे माला कम्युनिटी यहाँ पर ले लेती है। और इसी को ध्यान में रखते हुए 2023 में प्राइम मिनिस्टर ने इनिशिएटिव लिया कि सब कैटेगराइजेशन जो है उनको विभिन्न फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए इस पर काम किया जाएगा।
चलिए बात करते हैं national commission on schedule caste के बारे में। So national commission on schedule caste and schedule tribes, ये दोनों चीज़ें हमें यहाँ पर पढ़नी है। सो, सबसे पहले आर्टिकल 338 की अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की, ये यहाँ पर डील करता है national commission for schedule caste से, जिसमें कुछ अमेंडमेंट किए गए थे with the eighty ninth amendment act of two thousand and three. ये जो कमीशन है ये टिपिकली कंसिस्ट करता है एक चेयरपर्सन, एक चेयरपर्सन और तीन मेंबर्स। ये आप याद रखेंगे, शेड्यूल कास्ट में जब हम बात कर रहे हैं तो एक चेयरपर्सन, एक वाइस चेयरपर्सन और तीन मेंबर, यानी टोटल पांच लोग आपको देखने के लिए मिलेंगे। इनके अपॉइंटमेंट की बात करें तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर अपॉइंटमेंट किया जाता है। कार्य क्या है? देखिए, national commission for schedule caste का मुख्य काम है जितने भी शेड्यूल कास्ट है, जिनकी कैटेगरीज हैं, उनके जितने भी राइट्स हैं उनको यहाँ पर सेफगार्ड करना था और साथ ही मेक श्योर करना कि किसी भी तरीके से इनका डिस्क्रिमिनेशन या एक्सप्लॉयटेशन ना हो सके। अलॉन्ग विद that जितनी भी वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं, पॉलिसीज़ हैं जिनको यहाँ पर चलाया जा रहा है, उनको इम्प्लीमेंट करना, उनको यहाँ पर चेक एंड बैलेंस क्रिएट करना, रेगुलेट करना भी यहाँ पर एन सी एस सी का काम होता है। इनके अगर हम पावर की बात करें तो कमीशन के पास सिविल कोर्ट की यहाँ पर पावर होती है while trying a suit, and they can also summon and enforce attendance of witness and compel the discovery and production of the document. वहीं हम national commission of schedule tribe के बारे में बात करें तो 338 ए के अंदर हमें एनसीएसटी के बारे में देखने के लिए मिल जाता है। अगेन बिल्कुल एनसीएसटी की ही तर्ज पर एक चेयरपर्सन, एक वाइस चेयरपर्सन और तीन मेंबर आपको यहाँ पर देखने मिलेंगे, जिसे अपॉइंट किया जाता है by the president of India. Again the work is similar but for the schedule tribes. यहाँ पर देखना कि इनके साथ किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन तो नहीं हो रहा है, जितनी भी वेलफेयर स्कीम्स हैं उनका इम्प्लीमेंटेशन किस तरीके से किया जा रहा है और साथ ही जितने भी इनके राइट्स हैं उनको भी सेफगार्ड करना। And similarly they also have the civil courts right. चलिए moving on to the next article of the day, बात करने वाले हैं हम एफसीआरए रजिस्ट्रेशन को लेकर, जिसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की थी। Foreign contribution regulation act 2010, यहाँ पर registration for two prominent non governmental organisation, centre for policy research and world vision India have been cancelled the current in the current month. ये जो मॉनिटरिंग है, इम्प्लीमेंटेशन है एफसीआरए की, यहाँ पर इसको ओवरसीज किया जाता है by the union minister of home affairs, जो कि इसकी मॉनिटरिंग करने के लिए, इसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। बहुत सारे अगर हम एनजीओज़ की बात करें तो इन सभी का जो रिन्यूएबल ऑफ रजिस्ट्रेशन है ये यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया था 2020 और 21 के बीच में। कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक और 2020 एफसीआरए अमेंडमेंट की बात करें तो यहाँ पर रिन्यूएबल प्रोसेस में बहुत सारे इश्यूज हमें देखने के लिए मिले। समझते हैं, देखिए हमको पढ़ना क्या है, एफ सी आर ए आखिर क्या है, एफ सी आर ए में यहाँ पर किस तरीके से रजिस्ट्रेशन हमें देखने मिलते हैं, क्या इससे रिलेटेड इश्यूज हैं, इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से चर्चा करने वाले हैं। चलिए, अगर हम F C R A registration की बात करें तो सिंस 2015 लगभग मोर देन 16,000 एनजीओ इंडिया में they have had their foreign contribution regulation act registration and then it has been cancelled due to violation. अगर हम जनवरी 2020, जनवरी 22, 2022 के हिसाब से बात करें तो केवल 16,989 active F C R A registered N C O हमें भारत में देखने के लिए मिलेंगे। वहीं लगभग 6000 एनजीओ को यहाँ पर सीज कर दिया गया है फ्रॉम जनवरी फर्स्ट 2022, या तो, अ, इनको मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स द्वारा यहाँ पर सीज कर दिया गया है या फिर इनकी एप्लीकेशन यहाँ पर रिन्यू नहीं हो पाई है। ऐसे में अगर हम बात करें तो 2023 का रिकॉर्ड ये बताता है कि केवल, अ, a record number of 1111 association were granted fresh FCRA registration. Okay, और इसमें से भी आधे से ज़्यादा जो रजिस्ट्रेशन थे उनको यहाँ पर पुराने रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर दिया गया है। अब फॉरेन कंट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो लगभग 13,520 एसोसिएशंस को टोटल मिलाकर अगर हम देखें फ्रेश एंड ओल्ड रजिस्ट्रेशंस के हिसाब से तो लगभग 55,741.51 करोड़ का अमाउंट एफ सी आर ए के थ्रू इंडिया में फाइनेंशियल ईयर 2019, 20, 20, 21, 21, 22 में रिसीव हुआ है। अब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कैंसिल कर दिया है F C R A registration of central for policy research and world vision. M H A ने, अ, यहाँ पर तथाकथित रूप से ये भी बोला है कि जो सी पी आर है ये डाइवर्ट कर देता है फॉरेन डोनेशन या फॉरेन फंड को टू प्रोटेस्ट, लीगल बैटल्स यहाँ पर क्रिएट कर दी जाती हैं डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में, और साथ ही इस फंड का यूज़ किया जाता है इंडिया की जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट है उसको हैम्पर करने के लिए। और इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इंडिया ने टोटली ये सारी की सारी चीज़ें कैंसिल कर दी हैं। ठीक है, अब आपको यहाँ पर क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं कि एफ सी आर ए क्या है। एफ सी आर ए को देखिए सबसे पहले इशू किया गया था 1976 में, ताकि जितने भी कंसर्न है जो फॉरेन फंड से रिलेटेड है, उसके यूज़ से रिलेटेड है, जो कि हमारी भारत की इंटरनल सिक्योरिटी से संबंधित हो जाते हैं, इनको यहाँ पर देखना। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव था कि मॉनिटर किया जाए, कंट्रोल किया जाए भारत में जितना भी पैसा फॉरेन के थ्रू यहाँ पर आ रहा है उसके मिसयूज़ को प्रिवेंट किया जा सके और नेशनल सिक्योरिटी के लिए काम किया जा सके। एफ सी आर ए 1976 के हिसाब से अगर हम बात करें तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या इंडिविजुअल यहाँ पर फॉरेन कंट्रीब्यूशन को रिसीव कर सकता है once they are registered under the F C R A. ये जो एनफोर्समेंट है और इसका एडमिनिस्ट्रेशन है इसको डील करता है, इसको हैंडल करता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। यहाँ पर अगर हम बात करें तो एफ सी आर ए एक स्पेसिफिक टर्म के लिए एक स्पेसिफिक कंडीशंस के साथ यहाँ पर फॉरेन कंट्रीब्यूशन को रिसीव करने और इसको यूटिलाइजेशन की परमिशन प्रोवाइड करता है।
जैसे अगर आपने जो भी इसका यूज़ किया है उसको किस तरीके से यूज़ किया है, कहाँ यूज़ किया है, ये सारी चीज़ें बताना भी ज़रूरी हो जाता है। एफ सी आर ए में बहुत सारे चेंज लेकर आए गए, कुछ अमेंडमेंट लेकर आए गए 2010 और 2020 में, जिसके हिसाब से जो रिपोर्ट में रिपोर्टिंग मैकेनिज्म है उसको स्ट्रॉन्ग किया गया। साथ ही क्या परमिसिबल एक्टिविटी है फॉरेन फंड की वो बताई गई, किस तरीके से जो फॉरेन फंड या रजिस्ट्रेशन है उसको कैंसिल किया जा सकता है, ये बातें भी यहाँ पर की गई। साथ ही यहाँ पर कुछ टर्म जैसे पब्लिक सर्वेंट क्या होंगे उनको रिडिफाइन किया गया। साथ ही रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर लगा दिए गए कि फॉरेन, अ, जो कंट्रीब्यूशन है उसको आप किसी दूसरी एंटिटीज़ को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते और उसका यूज़ किस तरीके से किया जा रहा है, ये सारी की सारी जो रिपोर्टिंग है ये अब आपको गवर्नमेंट को देना होगा। ओके, चलिए बात करते हैं अगले आर्टिकल को लेकर और हमें बात करनी है नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को लेकर। देखिए बहुत सालों से यहाँ पर एक दुश्मनी चली आ रही है। ऐसे में North Korean leader Kim Jong Un, आप सभी उनके नाम से परिचित हैं। Recently declaration of South Korea as an enemy state, इसकी वजह से ये जो आइडिया है जहाँ पर पीसफुल री यूनिफिकेशन करने की बात की जा रही थी उसमें एक बहुत एग्रेसिव शिफ्ट हमें देखने के लिए मिल गया है। बात करते हैं हम कोरियन पेनिनसुला की, बात करते हैं हम इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन की। तो देखिए कोरियन पेनिनसुला हमें ईस्ट एशिया में सिचुएटेड दिखाई देता है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये बॉर्डर करता है by the China in the north, Russia to the north east, वहीं येलो सी के क्षेत्र के आसपास और जापानी सी के पास आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। The upper portion is the North Korea and the lower portion is the South Korea. जब भी हम किम जोंग उन की बात करते हैं तो हम नॉर्थ कोरिया की बात करते हैं, जो कहीं ना कहीं जाना जाता है अपनी एक इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को लेकर, जिसमें ये यूजुअली बाकी कंट्रीज़ के साथ ट्रेड नहीं करते हैं। साथ ही अगर हम इनकी बात करें तो नॉर्थ को, Korea's weapon test and military activities अपने आप में एक बहुत ही प्रो, प्रोगोवेटिव आपको देखने मिल जाती हैं, जो कि थ्रेट क्रिएट कर देती हैं कई बार। जहां पर साउथ कोरिया की बात की जाती है जो कि अपने आप में कोलैबोरेटिव, अ, संधि यहाँ पर रखता है with the Japan and the US. Okay, आगे अगर हम बात करें तो डिवीजन की बात करें तो देखिए ये जो पेनिनसुला है इसको दो कंट्रीज नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया, अगर हम इनके ऑफिशियल नेम के बारे में बात करें तो North Korea is the Democratic People's Republic of Korea, वहीं साउथ कोरिया की बात करें तो it is the Republic of Korea यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो कोरियन वॉर आपको देखने मिली 1950 से तिरपन के बीच में, यहाँ पर ये दोनों कंट्रीज अलग हो गई और इनको सेपरेट किया गया विद the 38 parallel. ठीक है, सो 38 पैरेलल इन दोनों कंट्रीज को डिवाइड करता है। 1950 से 53 के बारे में अगर हम बात करें तो कोरियन वॉर, जिसमें नॉर्थ कोरिया को सपोर्ट किया गया था by none other than the China और सोवियत यूनियन, क्योंकि यहाँ से इसकी विसिनिटी ज़्यादा क्लोज देखने मिल जाएगी। वहीं साउथ कोरिया को यहाँ बैक किया था यूनाइटेड स्टेट्स और दूसरी वेस्टर्न पावर्स ने। कोरियन डीमिलिटराइजेशन जोन यहाँ पर इस्टेब्लिश किया गया था 38 पैरेलल के साथ और एक बफर जोन बना दिया गया था।
DMZ की बात करें which is the Korean demilitarised zone, तो ये हैवीली फोर्टिफाइड एरिया है जहाँ पर नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों की जो आर्मीज़ हैं वो आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। नॉर्थ कोरिया बार बार देखिए टेस्टिंग करता है और उसकी वजह से दोनों कंट्रीज़ के बीच में हमें इशू देखने के लिए मिलते हैं। प्योंगयांग की बात करें तो ये कैपिटल हो जाती है नॉर्थ कोरिया की, वहीं सियोल की बात करें तो ये साउथ कोरिया की कैपिटल हमें देखने के लिए मिलती है। नॉर्थ कोरिया की बात करें तो यहाँ पर केवल सिंगल पार्टी सिस्टम हमें देखने मिलता है जो कि किम फैमिली जिसको रूल करती है, जो कि सोशलिस्टिक आइडियोलॉजी पे है। वहीं साउथ कोरिया की अगर हम बात करें तो ये multi party system democratic republic के कॉन्सेप्ट पर काम करती है। चलिए, तो ये थे आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। बात करते हैं मेंस के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। So here are two very important question in front of our screen. One is related with the India Middle East European Economic Corridor and another one is related with the Central Armed Police Force. करना क्या है आपको, you just have to write the answer, click the photograph and upload it on the given link below. साथ ही अगर आपको DNR से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कोई समस्या है तो आप मुझे नीचे दिए गए email ID which is the Pragya Pandey at the rate Raos Academy dot in पर मेल भी कर सकते हैं। And I will try my best कि मैं आपको जल्द से जल्द आपकी समस्या का समाधान दे सकूँ। So thank you for watching this video. Do not forget to hit like button, comment your valuable feedback and also press the subscribe button to never miss any updates. Please follow us on Instagram and Facebook. Links are given below in the description box. Thank you and see you soon.